नमस्ते मेरा नाम डॉक्टर आशा है आज मैं आपको कॉस्मेटिक डेंटिस्ट्री के बारे में बताऊंगी Cosmetic Dentistry में हमारा उद्देश है कि हम आपके दातों को और आपकी मुस्कुराहट को एक positive change, एक सकरात्पक बदलाव दे सके Cosmetic Dentistry में बहुत सारे procedures हैं लेकिन आज मैं आपसे दो procedures के बारे में बात करूँगी वो है teeth whitening और दूसरा है gengival depigmentation इन्हें कैसे करते हैं उन्हें मैं आपको समझाओंगे सबसे पहला जो procedure है teeth whitening इसको हम bleaching भी कहते हैं इसमें हम आपके दातों का जो रंग है वो सफेद कर सकते हैं या फिर हलका कर सकते हैं हमें पास जब मरीज आता है तो सबसे पहला जो सवाल होता है कि क्या हमें इस procedure में दर्द होगा क्या हमें injections लगेंगे तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस procedure में दर्द नहीं होता है और यह एक दर्द रहित इलाज है इसमें injections की कोई जरुत नहीं पड़ती है हम इस treatment में आपके दातों की जो structure है उसे कोई छेर चार नहीं करते हैं हम उसमें कोई बदलाव नहीं करते हैं सबसे पहले हम आपके दातों की सफाई करते हैं और फिर उसमें एक जेल की लियर लगाते हैं इस प्रक्रिया में लगभग एक sensitivity हो सकती है जिसे हम आसानी से manage कर सकते हैं इसके बाद हम आपको बहुत सारे instructions देते हैं कि आपको अपने दातों का रख रखाव कैसे करना है दातों की साफ सफाई कैसे रखनी है और अगर अच्छे से maintain करते हैं तो आपकी दातों में जो नया रंग आया है वो साल दो साल अर पहले जैसा हो सकता है जो हमारा दूसरा treatment है वो है gingival deep pigmentation जिसमें हम आपके मसूडों का जो रंग है उसे गुलाबी कर सकते हैं हमाँ पस कई मरीज आते हैं जो बोलते हैं उनके जो मसूडे हैं उनका रंग काला है या बदरंगी है तो हम उने गुलाबी करने की प्रक्या को ह gingival depigmentation कहते हैं इसमें हम सबसे पहले आपके मसूडों को सुन करते हैं anesthesia देते हैं और फिर उसके बाद आपके मसूडों को एक जो machine है उससे हम उनका जो रंग है उसे बदलते हैं इस machine को हम electrocrottery कहते हैं इससे हम बहुत साफधानी पूरवक आपके मसूडों के उपर जो एक melanin की layer होती है उसे हटाते हैं जो आपके मसूडों को रंग देता है उस प्रक्रिया में हमें लग भग एक घंटे का समय लगता है और इस प्रक्रिया के बाद हम आपके मसूडों के उपर एक dressing लगाते हैं और कुछ medication देते हैं और आपको instructions बताते हैं कि आपको गरम मसालेदार नहीं खाना है दवाईया लेनी हैं और एक हपते बाद हम आपको बुलाते हैं एक हपते बाद आपके मसूडों का रंग गुलाबी हो जाता है और जो आपकी मस्कुराहट में बहुत अच्छा effect देता है बाकी जो procedures है cosmetic dentist के उसके बारे मैं आपसे अगली बार बात करोंगे आपको अगर कुछ भी procedures के बारे में एक सवाल है तो आप मुझे बता सकते हैं comments में धन्यवाद